नमस्कार, मैं भारती कपासिया, स्वागत है आप सभी का N27news में। सुबह उठते ही खाए ये सुपर फूड, दिन भर रहेंगे एनर्जी से भरपूर। जी हाँ, वक्त हो चुका है कुछ नए टिप्स जानने का। सुबह का नाश्ता शरीर के लिए बहुत जरूरी होता है। दिन का पहला भोजन या breakfast हेल्दी होना चाहिए, क्योंकि हमारा पेट उस समय खाली रहता है। सुबह उठकर सबसे पहले काफी सारा पानी पीना चाहिए। सुबह हम जो भी खाएं वह पोषण से भरपूर होना चाहिए। दिन की शुरुआत कुछ भारी खाने के बजाय हल्के से करनी चाहिए। सुबह सुबह भीगे हुए बादाम खाना सेहत के लिए बेहद फायदेमंद होता है। इसमें बहुत सारे ज़रूरी विटामिन और मिनरल्स होते हैं। दिन की शुरुआत अच्छी करनी है तो सुबह सुबह पाँच से दस बादाम खाएं। रात भर बादाम भिगोए। रात भर बादाम भिगोने से इसका न्यूट्रिशन और बढ़ जाता है। सुबह सुबह बादाम खाने से भूख भी जल्द नहीं लगती। बिना भिगोए बादाम खाने से पाचन संबंधी परेशानियां हो सकती है। दिन की शुरुआत एनर्जी के साथ करनी है तो खजूर को अपनी डाइट में जरूर शामिल करें। खजूर में ढेर सारे पोषक तत्व पाए जाते हैं और ये कई बीमारियों को भी दूर करते हैं। खजूर में भरपूर मात्रा में फाइबर होता है जो पाचन तंत्र को मजबूत करता है। इसके अलावा खजूर कब्ज और अपच की समस्याओं को भी दूर करता है। वहीं आपको बता दें, छोटे से दिखने वाले चिया के बीज बेहद सेहतमंद होते हैं। इनमें भरपूर मात्रा में प्रोटीन पाया जाता है क्योंकि इनमें सभी आवश्यक अमीनो एसिड होते हैं। चिया बीज शरीर के लिए जरूरी फैटी एसिड, मैग्नीशियम, आयरन और विटामिन बी से भरपूर होते हैं। एक चम्मच चिया बीज को रात भर पानी में भिगोए और उन्हें सुबह खा ले। इसे स्मूदी, ताजे फलों और नाश्ते में डालकर भी खाया जा सकता है। सुबह सुबह खाली पेट पपीता खाना बहुत अच्छा होता है। पपीते में क्लिनजिंग गुण होते हैं। यह पेट को साफ करने में मदद करता है। पपीता स्किन के लिए भी काफी अच्छा माना जाता है। पपीता खाने के कम से कम एक घंटे बाद कुछ भी नहीं खाना चाहिए। खाली पेट पपीता खाने से बैड कोलेस्ट्रॉल की समस्या भी दूर होती है। अभी के लिए इतना ही। देखते रहिए N27news।
आप देख रहे हैं N27news, पकड़ हर खबर पर।